हलो दोस्तो मैं राजवर्मा आज आपको बताऊंगा स्किन शाइन क्रीम के फायदे इसके नुकसान और इसे किस परकार से लगाया जाता है तो दोस्तो वीडियो का पूरा देखिएगा लेकिन उससे पहले दवाईयों की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल अपना डॉक्टर राज को कीजिए सब्सक्राइब साथ में घंटी वाले निशान को भी टच कीजिएगा दोस्तो स्किन शाइनी क्रीम आती है केडला फार्मसोटिकल की और इसका प्राइज होता है एक सो तीसर पे 15 ग्राम की ट्यूग आपको मिलेगे कैमिश शॉप से दोस्तो ये एक जनरिक प्रोडक्ट है तो आपको ये कम रेट में भी मिल सकती है और दोस्तो इसका फॉर्मूला होता है हाइड्रो कुिनोन ट्रेटिनोईन एंड मोमेटासोन फ्यूरेट क्रीम दोस्तो इस क्रीम का प्रियोग चहरे पर होने वाले दाग धबे कील मोहासे ब्लैक हैट्स चोटी चोटी फुनसियों को ठीक करने के लिए इस ट्यूब का प्रियोग किया जाता है लेकिन दोस्तो कई लोगों को इस ट्यूब से रेक्शन भी हो जाता है उनके चेहरे लाल भी हो जाते हैं तो मैं आज उसको ठीक करने का भी थरीका आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो दोस्तो पूरा ही देखना दोस्तो स्किन शैन क्रीम का प्रियोग लड़के और लड़कियां दोनों ही करते हैं अपने दाग धबे ठीक करने के लिए रंग साफ करने के लिए गोरा होने के लिए इस क्रीम का प्रियोग करते हैं और काफी हद तक उनका रंग भी साफ हो जाता है और उनके दाग धबे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं तो दोस्तो तो मैं बात कर रहा था कि ये रियक्शन कैसे कर जाती है दोस्तो कई लोग क्या करते हैं कि इसको गलत तरीके से लगाते हैं और ज्यादा इसको इस्तिमाल करने से और ज्यादा इसका प्रियोग ज्यादा दिन ने प्रियोग करने से भी ये नुकसान कर देती है क्रीम दोस्तो इस क्रीम को सिर्फ रात को ही लगाएं दिन में इस क्रीम को बिल्कुल न लगाएं और इस क्रीम को लगाने के बाद धूप में तो बिल्कुल ही मत जाना क्योंकि धूब की वज़े से ये क्रीम जल्दी रेक्शन कर देती है और स्किन को जला देती है स्किन को पतला कर देती है जिसकी वज़े से चेहरा लाल हो जाता है खुजली भी होने लगती है दोस्तो इस क्रीम के साथ साबुन बगेरा का प्रियोग नहीं करना चाहिए साबुन से मूँ नहीं दोना चाहिए सिंपल इसी क्रीम का प्रियोग करें और साधा पानी से मूँ को दोना चाहिए दोस्तो इस क्रीम के बाद अगर आपका चहरा भी लाल हो जाता है लगाने के बाद तो रिरेक्षन कर जाती है तो आप इस क्रीम को बंद करके तुरंत कोई लुबेड जीम क्रीम आती है इस नाम की क्रीम को आप चहरे पर लगा सकते हैं ताकि वो आपके जो लाल हो गया है चहरा जखम टाइब बन गया है तो उसको ठीक कर देगी लोवेट जीम तो दोस्तो आपने इस क्रीम का ज्यादा दिन इस्तिमाल नहीं करना है जब तक आपका चहरे की प्राब्लम ठीक नहीं हो जाती है तब तक ही इस क्रीम का प्रियोग करें और अपनी मर्जी से ज्यादा दिन यूज ना करें एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें जब भी इसे इस्तिमाल करें तो उमीद करते हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना शेर करना कमेंट करके मुझे जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले धन्यवाद